नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। एक गाना था, आज देखिए जरा किसमें कितना है दम। हम अक्सर दम को प्रूव करने के लिए, अपने आप को प्रूव करने के लिए अपनों में ही कंपटीशन चालू कर देते हैं। जैसे कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि सर airforce की ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी है, navy की ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी है, airforce ज़्यादा अच्छी है या navy ज़्यादा अच्छी है। ज़िंदगी में अपनों से किसी प्रकार का कोई कंपटीशन नहीं होता। इस प्रकार से आर्मी का airforce से, airforce का navy से किसी प्रकार का कोई कंपटीशन नहीं, क्योंकि एसेंशियल कंपोनेंट्स ऑफ कंट्री में आर्मी, airforce, navy है। अगर फौज है तो देश है, अगर फौज है तो हम आप सो रहे हैं आराम से, अगर फौज है तो हमारी सोशल लाइफ है, अगर फौज है तो ये यूट्यूब चल रहा है, फौज है तो सब कुछ है। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा airforce और navy की लाइफस्टाइल के बारे में। मैं किसी प्रकार का कोई कंपैरिजन नहीं कर रहा हूं कि airforce ज़्यादा अच्छी है या navy ज़्यादा अच्छी है। मैं एक थर्ड पार्टी बन के लाइफस्टाइल कंपेयर कंपेयर कर रहा हूं कि airforce की जीवन और navy के जीवन का क्या कंपैरिजन है। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आर्मी या airforce किसकी जिंदगी ज़्यादा अच्छी है उस पे वीडियो बनाई थी। उसी का दूसरा पार्ट airforce या navy किसकी जिंदगी ज़्यादा अच्छी है, वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और आपका एक कमेंट, आपका एक लाइक, आपका एक सब्सक्रिप्शन हम लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ा देता है। सामने मैं दिख रहा हूँ लेकिन पीठ पीछे पूरी टीम है जो काम कर रही है। कोई कंटेंट ढूंढ रहा है, कोई प्रेजेंटेशन बना रहा है, कोई शूट कर रहा है, कोई वीडियो एडिटिंग कर रहा है। तो एस्पिरेंट्स, गुजारिश रहेगी कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं। यहाँ पे मैं एक सवाल और पूछूंगा कि अगर आपको airforce या navy में से किसी को चूज करना पड़े तो आप किसको चूज करेंगे? कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए, भारतीय वायुसेना के जो बेसेस हैं, airforce के जो बेसेस हैं, वो पूरे भारत में फैले हुए हैं। ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर रीजन पे ही airforce के बेसेस हैं। airforce के बेसेस आपको भारत में ऊपर से नॉर्थ से लेके साउथ तक, ईस्ट से लेके वेस्ट तक हर जगह देखने को मिलेंगे। पर navy के बेसेस जो हैं वो ज्यादातर भारत के कोस्टल रीजन्स पे हैं, ज्यादातर कोस्टल रीजन्स पे ही हैं। ठीक, इसीलिए navy के तीन कमांड्स हैं और airforce के चार कमांड्स हैं। जी, navy के तीन ही कमांड्स हैं, तो तीनों कमांड्स कोस्टल रीजन को कवर कर रहे हैं। लेकिन भारतीय वायुसेना के साथ ऐसा नहीं है, भारतीय वायुसेना फैली हुई है। इसी पॉइंट को मैंने थोड़ा सा और एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। airforce का बेस आपको लेह लद्दाख में मिलेगा, airforce का बेस आपको जैसलमेर में मिलेगा, airforce का बेस आपको गोवा में मिलेगा भारतीय वायुसेना का। वहीं navy कोस्टल रीजन्स पे, navy आपको कभी भी हिल्स पे नहीं मिलेगी, navy की पोस्टिंग आपको कभी हिल्स पे नहीं मिलेगी, navy की कभी पोस्टिंग आपको रेगिस्तान में, जैसलमेर में, जोधपुर में, उदयपुर में नहीं मिलेगी। navy की पोस्टिंग आपको पहाड़ों पे नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि भारत की कोस्टल लाइन नहीं है, समुंदर नहीं है भैया। इसलिए navy ज्यादातर सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में ट्रांसफर घूमते रहेंगे, सदर्न एंड वेस्टर्न। वहीं airforce वाला जो अफसर है वो हर जगह नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट कभी पे भी कहीं पे भी जा सकता है। अब जैसे कि आप कहीं पे भी कभी भी जा सकते हैं, तो पैन इंडिया का एक्सपोजर है। कभी आप ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, कभी आप नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, कभी आप सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, तो आपका एक्सपोजर जो है वो बहुत है। वहीं जब navy की बात करो तो navy का एक्सपोजर ज्यादातर समुंदर तक है। तो जिसको सी सिकनेस है उसके लिए navy नहीं बनी, जो समुंदर से डर रहा है, जिसको पानी से डर है, उसके लिए navy नहीं बनी, क्योंकि आप navy में जाएंगे तो आपको सी पे जाना ही पड़ेगा। आपकी ट्रेनिंग से लेकर के मिलिट्री एक्सरसाइजेस से लेकर सब कुछ समुद्र में होनी ही होनी है। चाहे आप navy में कोई भी ब्रांच में हो, एग्जीक्यूटिव ब्रांच में हो, टेक्निकल ब्रांच में हो, एजुकेशन ब्रांच में हो, लेकिन navy आपको समुद्र का एक्सपोजर देगा ही देगा। वहीं airforce में फ्लाइंग ब्रांच वाले तो पायलट बनेंगे, लेकिन ground duties, technical non technical वो जमीन पे ही है भैया, तो उनको एक्सपोजर जो है वो फ्लाइंग का नहीं मिल पाता। इसलिए अगर आप navy चॉइस अपनी डाल रहे हैं तो ये याद रखिएगा कि समुंदर से आपका एक्सपोजर होगा, और वो जिंदगी भी ऐश की जिंदगी है, बहुत बेहतरीन जिंदगी है। ठीक, अब airforce में, airforce में पायलट्स के लिए इनिशियली जिंदगी टफ है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कभी भी सॉर्टीज मारनी है, रात रात भर काम करना है, टेक्निकल वालों के लिए बहुत टफ लाइफ है। लेकिन सब कुछ रह सह करके एवरेज अगर निकाला जाए तो फैमिली को आप समय दे पाते हैं भारतीय वायुसेना में रहते हुए। ठीक, हाँ, दो चार पोस्टिंग्स ऐसी हो सकती हैं जहां पे आप फैमिली अलाउड ना हो, लेकिन ओवरऑल फैमिली लाइफ भारतीय वायुसेना में अच्छी है। जब आप आगे चल के मैरिड होंगे, बच्चे होंगे, so you can give devote time to your family. ठीक, वहीं भारतीय नौसेना में जब आप सेल कर रहे हैं तो देखिए आप समुंदर में हैं, नहीं पता कि कब वापस है, कभी 20 दिन, कभी 21 दिन, कभी 22 दिन, तो 21 21 22 22 दिन आपको अपनी फैमिली को छोड़ना पड़ेगा पीठ पीछे। navy में जाएंगे तो सेल करना ही करना है, ये जरूरी है। तो जब सेल कर रहे हैं तो ऑब्वियसली यार फैमिली लाइफ नहीं है। अब airforce स्टेशन में आपको स्कूल मिलेगा, पार्क मिलेगा, आपको पार्टीज मिलेंगी, आपको फिटनेस सेंटर्स मिलेंगे, शाम के लिए वर्कशॉप होगी, सब कुछ होगा। वहीं भारतीय नौसेना में शिप में ये सब चीजें नहीं मिलेंगी। भारतीय नौसेना के स्टेशंस पे, navy स्टेशंस पे आपको सारी अम्यूनिटीज मिलेंगी, navy के स्कूल्स भी होंगे, लेकिन जब शिप होगी तो शिप पे आपको एक ज्यादा से ज्यादा स्पोर्ट्स के लिए बास्केटबॉल मिल सकता है, वॉलीबॉल मिल सकता है, लेकिन आप सोचें कि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, सोशलाइजिंग इवनिंग हो जाएगी, ये सब चीजें बड़ी लिमिटेड है भैया, navy में नहीं है ये सारी चीजें। ठीक, airforce में दो लेवल पे, फ्लाइंग लेवल पे और ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल लेवल पे नई चीजें सीखने को मिल सकती हैं। आप ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल में कोई नई चीजें नहीं सीख सकते क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी ऑफिस जॉब है। वहीं भारतीय नौसेना आत्मनिर्भर हो रही है, भारतीय नौसेना रोज नई टेक्नोलॉजी आ रही है, क्योंकि navy पे भारत बहुत विशेष करके ध्यान दे रहा है। कहा यह जा रहा है कि आने वाले जो यंग जो युद्ध होंगे वो navy से उस युद्ध की शक्ल बदली जा सकती है। तो navy पे भारत बहुत ध्यान दे रहा है, आत्मनिर्भर कर रहा है भारतीय नौसेना को, और आत्मनिर्भर के साथ साथ नई टेक्नोलॉजीज ला रहा है। जब नई टेक्नोलॉजीज ला रहा है तो नया एक्सपोजर है, सीखने के लिए नई चीजें हैं। ठीक, भारतीय वायुसेना में अब्रॉड जाना बड़ा रेयर है। आप ये सोचें कि आप फॉरेन कंट्रीज में जाएंगे, ये बड़ा रेयर है भैया, बहुत ज्यादा चांसेस नहीं है फॉरेन कंट्रीज में जाने के। लेकिन भारतीय नौसेना में फ्रेंडली कंट्रीज एक्सरसाइज करती हैं हर तीन महीने में। भारतीय नौसेना कभी मालाबार एक्सरसाइज कर रही है, कभी इस कंट्री के साथ, कभी उस कंट्री के साथ। तो भैया बाहर जाने के मौके हैं, अच्छे खासे एक्सपोजर है, वर्ल्ड, आप वर्ल्ड घूम सकते हैं भारतीय नौसेना के खर्चे पे, देश के सरकार के खर्चे पे आपको एक एक्सपोजर मिल रहा है। ठीक, ये थे कुछ basic differences between airforce and navy.
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।